Hello friends and welcome to my channel Apna Insurance Wala. Hello friends, जब भी इंश्योरेंस की बात आती है या बीमा की बात आती है तो साथ में Sum Assured यानी बीमा राशि की बात होती है। आखिर ये Sum Assured होता क्या है? क्या अगर मैं 10 लाख का बीमा लिया है तो मुझे 10 लाख रुपए जमा करने होंगे? मैं कितना ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा बीमा ले सकती हूँ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कितने लाख या करोड़ का बीमा मैं ले सकती हूँ? इन्हीं सवालों के जवाब हम आज इस वीडियो में समझेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि Sum Assured एक गारंटेड अमाउंट है, एक निश्चित राशि है जो कंपनी आपको देने का प्रॉमिस करती है या जिसे आपने अपनी पॉलिसी का नॉमिनी बनाया है उसे ये राशि मिलती है अगर आपके साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाती है या इन केस ऑफ डेथ या क्रिटिकल इलनेस आपके साथ होती है तो इतना अमाउंट गारंटेड कंपनी आपको प्रोवाइड कराएगी। मान लीजिए कि आप अपने परिवार के लिए एक छाता खरीदते हैं, ये छाता आपके परिवार को बारिश से बचाता है। उसी तरीके से बीमा आपके परिवार के लिए एक सुरक्षा कवच है। इस सुरक्षा कवच में Sum Assured वह रकम है जिसे आप बीमा पॉलिसी खरीदते वक्त चुनते हैं, या वह पैसा है जो किसी मुसीबत के वक्त आपके या आपके परिवार को बीमा कंपनी देगी। आप जितना प्रीमियम चुकाते हैं उतना ही बड़ा आपका Sum Assured हो सकता है। मान लीजिए किसी दुर्घटना में आपके साथ कुछ हो जाता है तो ये Sum Assured आपके परिवार का आर्थिक मदद के तौर पर मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना है, Sum Assured आपके परिवार के लिए एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी है जिसे आप पहले से ही तय कर लेते हैं। जीवन अनएक्सपेक्टेड होता है, किसी को पता नहीं होता कि कल उसके साथ क्या होने वाला है। इसीलिए लोग बीमा पॉलिसी के जरिए भविष्य में होने वाले नुकसान की भरपाई करने की कोशिश करते हैं। इंश्योरेंस के मामले में अक्सर दो टर्म का बहुत इस्तेमाल होता है, एक है Sum Assured और दूसरा है सम इंश्योर्ड। आपने भी इन दोनों टर्म के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन क्या आप दोनों में अंतर जानते हैं? बहुत से लोग इन दोनों टर्म को एक ही समझते हैं, बल्कि ऐसा नहीं है। ये दोनों टर्म सुनने में भले एक जैसे लगते हों, लेकिन दोनों के अर्थ में काफ़ी अंतर है। Sum Assured की बात करें तो इसका मतलब होता है कि बीमित राशि यानी या आपके होने वाले लाभ के बारे में बताता है, जबकि सम इंश्योर्ड का मतलब होता है बीमाकृत राशि, यानी यह बीमाकृत नुकसान की क्षतिपूर्ति से जुड़ा होता है, आपके लॉस से जुड़ा होता है। Sum Assured आमतौर पर लाइफ इंश्योरेंस यानी जीवन बीमा से जुड़ा होता है और मैच्योरिटी बेनिफिट वाला होता है। यह एक तरीके से गारंटी वाली राशि होती है जो पॉलिसी धारक को मिलती ही है। इसे कवरेज राशि के तौर पर भी जाना जाता है। Sum Assured की वह कुल राशि होती है जिसके लिए व्यक्ति पॉलिसी लेता है। वहीं पर इंश्योर्ड की बात करें तो यह एक क्षतिपूर्ति के से जुड़ा होता है, यानी इसमें इंश्योरेंस लेने वाले व्यक्ति को हुए नुकसान को कवर किया जाता है, जिसे कंपनसेशन के रूप में दिया जाता है। मान लीजिए कि अगर किसी व्यक्ति ने स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी में 1 लाख रुपए का Sum एश्योर्ड मिला हुआ है तो इसका मतलब यह है कि अगर वो व्यक्ति बीमार होकर अस्पताल में भर्ती होता है तो उसके अस्पताल की एक लाख रुपए का खर्चा इंश्योरेंस कंपनी उठाएगी। बीमा लेते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें कम से कम इतना इंश्योरेंस तो लेना चाहिए कि हमारे जाने के बाद हमारे परिवार को किसी भी तरीके की आर्थिक परेशानी का सामना न करना पड़े। आप भी अपनी जिम्मेदारियों को देखते हुए अपना सही बीमा जरूर करवाएं। आप कितना भी बड़ा बीमा ले सकते हैं, आपके द्वारा चुने गए Sum Assured के हिसाब से ही आपको सालाना प्रीमियम भरना पड़ेगा। अगर Sum Assured कम है तो साल का प्रीमियम भी आपको कम पड़ेगा और अगर Sum Assured ज़्यादा है तो साल का प्रीमियम भी आपको ज़्यादा पड़ेगा। मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूं कि 10 लाख का बीमा लेने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको 10 लाख रुपए बीमा कंपनी में जमा करने हैं, बल्कि 10 लाख रुपए Sum Assured का मतलब है कि आप बहुत ही थोड़े अमाउंट यानी साल का प्रीमियम देकर आप अपने परिवार के लिए 10 लाख रुपए की गारंटी पहले ही दिन से पाते हैं। किसी भी तरीके की अनहोनी की दशा में आपके परिवार को 10 लाख रुपए मिल जाएंगे। मान लेते हैं कि आपने एक बीमा लिया है जिसका Sum Assured 10 लाख रुपए है। यहाँ देखिए, अगर 10 लाख का मंथली प्रीमियम 1000 है तो सिर्फ 1000 रुपए देकर ही आप अगले ही दिन से अपने परिवार के लिए 10 लाख की सुरक्षा का इंतजाम कर सकते हैं। आप अपने किसी भी एक मित्र के बारे में सोचिए कि क्या कोई सच में ऐसा मित्र है या ऐसा दोस्त है जो कल आपके न रहने के बाद आपके परिवार को 10 लाख रुपए दे सकता है? नहीं ना, पर आपका एक मित्र है LIC जो ये काम करती है और आपको गारंटेड आपके परिवार की सुरक्षा करवाती है। फ्रेंड्स, Sum Assured डिसाइड करते समय किन किन बातों का ध्यान रखें, या आप ये भी कह सकते हैं कि एक इंसान को कितना Sum Assured का बीमा लेना चाहिए। Sum Assured की कैलकुलेशन करते समय आपको अलग-अलग पैरामीटर पर ध्यान देना होगा, जैसे कि कितने लोग आपके ऊपर डिपेंड हैं, आपका लाइफस्टाइल किस तरीके का है, आपकी बच्चों की शिक्षा में कितना खर्चा लगता है, आपके घर में कितना मेडिकल एक्सपेंसेस होते हैं, आपने अपने रिटायरमेंट के लिए कितना फंड रखा हुआ है या आपके रिटायरमेंट्स के क्या प्लान हैं। इन सब के आधार पर Sum Assured का चयन किया जाएगा। यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है कि दूसरों की देखा-देखी Sum Assured पर डिसाइड ना करें। आपको कितने Sum Assured की ज़रूरत है ये जानने के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या अपने बीमा अभिकर्ता से भी बात कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर आप एक मैरिड पर्सन हैं और आपकी दो बेटियां हैं जिनकी उम्र 1 साल और 4 साल है और आपकी सालाना इनकम 10 लाख है और आपकी उम्र 30 साल है, अब आपको किस तरीके का Sum Assured चुनना होगा अपने बीमा के लिए, तो आपको कम से कम 3 करोड़ का Sum Assured चुनना चाहिए, जिससे कुछ मिसहैपनिंग होने पर आपके परिवार को 3 करोड़ रुपए मिल जाएंगे, जिसको वो बैंक में जमा कर देंगे। तो उन्हें हर साल 3 से 4% का इंटरेस्ट मिलेगा जो 9 लाख से 12 लाख होगा। ये आपके परिवार के खर्चों को अच्छे से चला पाएगा।
और साथ में आपको अपनी बेटियों के लिए 15-15 लाख का Sum Assured की दो LIC जीवन लक्ष्य पॉलिसी लेनी चाहिए। ये आपकी बेटी की मैरिज और एजुकेशन को प्लान कर देगी। उम्मीद करती हूँ आपको Sum Assured के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.